हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मसाला चाय। तो चलिए मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो मसाला चाय बनाने के लिए मुझे चाहिए एक चम्मच लौंग और चाहिए तीन बड़ी इलायची और चार पांच टुकड़ा दालचीनी का और एक जायफल और एक चम्मच इलायची, छोटी इलायची और एक चम्मच काली मिर्च। और मुझे चाहिए सौंठ पाउडर तीन से चार चम्मच। ये आप किसी भी दुकान पे ले सकते हैं, किराने स्टोर पे मिल जाएगा आराम से आपको। अब मैं एक लूँगी पैन। पैन को गर्म होने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी सारे मसाले को। गरम मसाला, लौंग, काली मिर्च, इलायची, दालचीनी सभी को डाल दी हूँ। इसे लो फ्लेम पे इसे गरम कर लेना है। जब इसे आप गरम करेंगे तो अच्छी खुशबू आएगी यहाँ पे, लेकिन इसे जलाए ना, बिल्कुल लो फ्लेम पे ही इसे गरम करें। ये देखिए इलायची मेरी फूल चुकी है, यानी ये पूरी तरह से गर्म हो चुका है। ये लौंग भी फूल चुका है ये। अब मैं इसे निकाल लूँगी। पहले इसे ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसमें जायफल को मैं कूट ली थी, उसे भी साथ में डाल दूँगी। अब मैं एक मिक्सर जार में सभी सामान को डालकर इसे मैं पीस लूँगी। ये देखिए इस तरह से पीस लेना है। अब इसमें मिक्स कर देना है सौंठ पाउडर को। अब फिर से एक बार इसे पीसना है। ये देखिए पीस चुका है ये। ये कितना अच्छा चाय मसाला बन चुका। आप कभी भी ठंडियों में चाय बनाते हैं तो छोटा चम्मच चाय में डाल दिया कीजिए तो चाय की खुशबू बहुत ही अच्छी आती है और स्वादिष्ट भी बनता है। तो इस तरह से फटाफट आप चाय मसाला बना सकते हैं और ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। तो आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।